दोस्तो आपका हमारे युडियूब चेनल पर स्वाधत है। दोस्तो अक्सर देखने को मिल जाता है कि हम पहले से ही किसी के साथ लब रिलेसंसिंप में होते हैं या साधी सुधा होते हैं। इसके बाब भी किसी अंजान या किसी दूसरे से दिल लगा वैठते हैं या लगा वैठते हैं। ऐसी इस्थिक में यही समझ में नहीं आता कि आखिर क्या करें क्या ना करें। क्योंकि सावी का बंधन एक ऐसा बंधन होता है जिसे तोड़ देना इतना आसान नहीं होता था या लब रिलेशनसिप के रिष्टे में आप पहले से ही बंधे होते हैं फिर भी आपका दिल किसी दूसरे या दूसरी के लिए धलकने लगता है ऐसी इस्थिकी में अक्सर लोग असमंचस में पढ़ जाते हैं कि क्या मैं दोनों के साथ रिष्टी में रह सकता हूँ या रह सकती हूँ क्योंकि नए रिष्टी में भी आनंदाने लगता है और पुराने रिष्टी को भी आप छोड़ना नहीं चाहते या चाह कर भी छोड़ना नहीं पाते चलो बताते हैं या किसी के साथ love relationship में रह रहे हैं ऐसी इसीच में आपको किसी और से प्यार हो जाता है तो ये आपका प्यार नहीं बल्कि जुनूर और आकरसर अधिक है क्योंकि ज़्यादा का लोग जब पुराने रिष्टे से उंप जाते हैं उसे तोड़ने से आपको क्या-क्या हानिया हो सकती है और क्या लाव मिल सकता है आप कितने लोगों की नजरों में गिर सकते हैं क्या आपके लिए अपने पुराने रिष्टे से निकलना आसान है इन सब बातों को सोच समझ कर आप खुद ही विचार कर सकते हैं क्योंकि काफी लोग ऐसे होते हैं जो सोचते हैं कि मैं पुराने रिष्टे में भी रह सकता हूं या रह सकती हूं और नए रिष्टे को भी अपना बना सकता हूं या बना सकती हूं और किसी को पता भी नहीं चलेगा तो इस जगाए पर आपकी सोच गलत है क्योंकि कोई भी बियक्ती आकित कितने दिनों तक किसी की नजरों में धूल जोंग सकता है बैसे भी इसको और मुनस्क कभी चुपाई नहीं चुपते हैं सेकर नमबर तो दूसरी बात आपको यह भी समझ लेनी चाहिए कि आप अपने बने बनाए रिस्ते को यदि तोड़ देते हैं या एक रिस्ता होने के बाब जूद भी आप दूसरा रिस्ता रख लेते हैं या बना लेते हैं तो हो सकता है कि आपके हाथों से दोनों ही रिस्ते फिसल जाए और आप दोनों जगाए विश्वास को बैठें और जरूरी नहीं कि आप जिसके लिए अपनी साथी सुता जिंदिगी या लव रिलेशनसिप को दाउं पर लगाने जा रही है वह आपके साथ प्यार करने के लिए तैयार हो भी जा जा या या भी हो सकता है कि वह आपको बहुत जल्दी छोड़ दें ऐसी इस्थित में आप क्या करेंगे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें धन्यमाद